Kids, good morning to all. Today is Wednesday and today turn is English class. आज आपकी इंग्लिश क्लास का टर्न है। आज का टॉपिक है uses of A and N. Okay, today date is twelve dot one dot two two twenty two N C W class work. आप पहले इन वर्ड्स को लिखोगे, उसके बाद आपको पता करना है कि इसमें ए आएगा या एन आएगा। ये फिलअप्स हैं, फिल करने हैं, ऐसे अंडरलाइन रेड लाइन पर ही कर देना, ब्लू लाइन पर मत करना क्योंकि ब्लू लाइन से फिर वो गंदा सा डर्टी सा दिखता है। ठीक है, आपका फर्स्ट लेटर है सी ए टी कैट, सबको आती है स्पेलिंग। आपने सी देखा, ये वॉवल है या कॉन्सोनेंट है, आपको ये पता करना है। ये वॉवल तो नहीं है ना, सी वॉवल नहीं होता, तो जो वॉवल नहीं होता उसमें क्या यूज होता है, ए और N. A, very good kids, मुझे पता है सब बच्चों को ये चीज़ बहुत अच्छे से आती है। आपको ये सारा फिर से लिखना है, आप लिखोगे, मैं इसकी पिक भी सेंड कर देती हूँ जिससे कि आप लोग अच्छे से बना सको। Read the word carefully and write down, okay. उसके बाद आपको लिखना है, पहले रीड करना है, सोचना है कि ये कॉन्सोनेंट है कि ये वॉवल है, उसके बाद लिखना है। ठीक है, एच हमारा कॉन्सोनेंट होता है या वॉवल होता है? कॉन्सोनेंट। ओके, वेरी गुड। अब ये देखो, फर्स्ट, फर्स्ट जो लेटर है वो हमारा कॉन्सोनेंट है या वॉवल है? वॉवल। तो वॉवल में ए आता है या एन आएगा? एन, है ना। ये वॉवल का यूज होता है और ये कॉन्सोनेंट में यूज होता है। तो वॉवल में एन आएगा, तो आप लिखोगे यहाँ A N N. Do it neat and clean, आपको नीट एंड क्लीन वर्क करना है। देन नेक्स्ट पेज पे आपको, आपने लास्ट वीडियो में मैम ने जो बताया था वो आपको बताया था पेट एनिमल्स, आपको दोबारा से वो पेट एनिमल्स लिखने हैं। तो टू पेज का वर्क है, यूजेस ऑफ ए और N and the pet animals. Write down and send it. Thank you, take care.